इतिहासकार एक ऐसा व्यक्ति है जो समय के चक्र के पीछे जाकर अधियन करता है और मानव और उनसे जुड़ी हुई घटनाओं के बारे में लिखता है हमारे भारत में रोमिला, थापर और जादुनाद सरकार जैसे इतिहासकारों ने युएस में हिस्टॉरियन और प्रोफेसर के ओल्डिस असोश्टीएशन, अमारिकन हिस्टॉरिकल इसोश्टीएशन से अनुररी पॉर्ण मेंबर प्राईस जीद भारत का नाम रौशन किया इस लिस्ट में 2019 में रामचंद्र गुहा ने भी अपना नाम शामिल कर लिया और ऐसा करने वाले वो भारत के तीसरे हिस्टोरियन है आज हम उनी के बारे में बात करने जा रहे हैं 29 अप्रेल 1958 को उत्तर प्रिदेश के दहरादून जब उत्राखन में है में जन्मे रामचंद्र एक तमिल रामःड परिवार से बिलॉंग करते हैं उनके पिता सब्रमान्यम रामदास गुहा दहरादून के फॉर्स रिसर्च इंस्ट्यूट में काम करते थे और मा एक हाई स्कूल टीचर थी उनकी देखरे फॉर्ण रिसर्च इंस्ट्यूट के कैंपस में हुई थी गुहा ने अपनी स्कूली पढ़ाई दहरादून के कैंबरज हॉल और दून स्कूल से की थी लिखने का शौक उन्हें बच्पन से ही था स्कूली दिनों में वो स्कूल न्यूस्पेपर दून स्कूल वीकली के लिखते थे और हिस्ट्री टाइम स्नामा के एक पब्लिकेशन में अमिताफ घोष के साथ काम भी करते थे वही अमिताफ घोष जो आगे चलकर भारत के विख्यात लेखक बने वर्ष 1977 में उन्होंने सेंट स्टीफन्स कॉलेज डिली से एकनॉमिक्स में अपनी बैस्टर्स की डिग्री ली और एकनॉमिक्स में मास्टर्स डिली स्कूल ओफ एकनॉमिक्स से किया उन्होंने Indian Institute of Management Calcutta में अपना नाम आंकन करवाया जिपको मुवमिन में फोकस करने वाली Social History of Forestry नुत्राकन Fellowship प्रोग्राम में काम किया उनकी यही रिसर्च बाद में उनकी किताब The Unquiet Woods में पबलिश वी थी उन्होंने सन 1985 से 2000 तक भारत, नौर्थ अमारिका और यूरोप की कई प्रतिष्टत इनिवर्सिटीज में पढ़ाया जिन में University of California, Berkeley, Yale University, Stanford University और Oslo University भी शामिल है बाद में उन्होंने Indian Institute of Science में भी पढ़ाया इसी दोरान वो जर्मनी के Wissenschaft College Zoo Berlin में एक फेलो भी रहे गुहा फिर बैंगलोड चले गए और उन्होंने अपना पूरा ध्यान और समय लिखने पर लगाया वर्श 2001 में उन्हें उनकी ऐसे री हिस्ट्री ओफ कम्यूनिटी फोरेस्ट्री इन इंडिया के लिए लियोपोल्ड हिडी प्राइज अफ दी अमेरिकन ससाइटी एफ एंवार्मेंटल हिस्ट्री से सम्मानित किया गया वर्श 2002 के गुजरात के दंगों के उपर धारत किताब गुजरात The Making of a Tragedy में उन्होंने The V.A.H.P. Needs to Hear the Condemption of the Hindu Middle Ground शीशक का एक अध्याय लिखाता ये किताब 2002 में पबलिश वी थी 2003 में वो Indian Institute of Science में Humanities के विजिटिंग प्रोफेसर रहे वर्श 2007 में उन्होंने अपनी नामी किताब India After Gandhi पबलिश की थी इस किताब का Translation Hindi में दो volumes में तमिल और बंगाली में भी किया गया है इस किताब के लिए उन्हें साहित्य Academy Awards से समानत किया गया था 2011 से 12 तक वो London School of Economics के Philippe Roman Chair of International Affairs and History रहे वो The Telegraph, Hindustan Times और The Indian Express जैसे Newspapers और Economics and Political Weekly Outlook सेमिनार और The Karawan जैसे Magazines के लिए लिखते हैं 2013 में उन्होंने महात्मा गांधी की बायोग्रफी का पहला पार्ट गांधी विफोर इंडिया पब्लिश किया 2018 में गांधी The Years That Change the World लेकर उन्होंने History of Modern India की तीन वॉलिम्स को पूरा किया उन्होंने सिर्फ भारत का ही नहीं बलकि भारत में क्रिकेट के इतिहास पर भी एक किताब लिखी A Corner of a Foreign Field, The Indian History of a British Sport जिससे 2002 में पब्लिश किया गया उन्हें इसके लिए The Daily Telegraph Cricket Society Book of the Year Prize for 2002 से सम्मानत किया गया था क्रिकेट पे आही गये तो आपको बता दे कि जलाई 2017 में उन्होंने Board of Control for Cricket in India BCCI Administration Committee की कुछ सी Personal Reason की वज़े से छोड़ दी थी उन्हें क्रिकेट में आपस्पोकर कमेंटेटर भी बोला जा रहा था खास तोर की क्रिकेटर विराट कोली के लिए अपने उपीनियन्स को लेकर उन्हें उनके काम के लिए कई परुसकार से सम्मानित किया जा चुका है जिनमें The Malcolm Adidasya Award for Excellence in Social Science Research तरामनाद गुएंग का Prize for Excellence in Journalism और फुकुओ का Asian Culture Prize भी शामिल है आपको बता दे कि उन्हें Literature and Education में कंट्रिबूशन के लिए 2009 में पद्म भूशन से सम्मानित किया गया था ये तो थी उनकी Profession Life की बाते अब उनकी Personal Life पे आते हैं उनकी पद्मी सजाता केशावन एक Graphic Designer है उनके दो बच्चे हैं वो अपनी ओपीनियन को लोगों से शेयर करने में बिल्कुल भी नहीं हिचकचाते है गुहा ने Citizenship Amendment Bill 2019 के खिलाव भी प्रोटेस्ट किया लेकिन Bangalore Police ने उन्हें हिरासत में ले लिया था जिसकी विडियो सोचल मीडिया पर काफी वायरल हुई थी और जैसे देख कर कई परसनालिटी जैसे ममता बेनल जी बायर कॉन की किरन मजंदार शौ और आक्टर पॉलिटिशन कमल हासन ने अपनी निराशा जाहर की तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारे वैडियो कैसा लागा हमें कॉमें सेक्षन में जरूर बताएगा रामचंद्र गुहा से जोड़ी कोई अन्य जानकारी हो तो हमसे शेयर करना मत बूलेगा आप से मिलेंगे फिर किसी परसनालिटी के साथ हमारा साथ देने के लिए शक्रिया और टेक केर